हेलो एवरीवन, मैं हूं Pawan Negi और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Class-XI Chemistry का चैप्टर 4 Chemical Bonding और ये इस सीरीज़ का सिक्स्थ पार्ट है। और फिफ्थ पार्ट में हम लोग ने देखा था हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन और मैंने आपको बताया था that carbon has a unique property that it can show sp3 hybridization, sp2 hybridization and even sp hybridization. तो उसमें से मैं आपको बता चुका था sp3 hybridization. तो आज हम देखते हैं कि कार्बन में sp2 hybridization किस तरीके से होता है, राइट। जैसा कि हम लोग पहले से जानते हैं sp2 hybridization का मतलब है 1s and 2p orbital will combine, right. 1s and 2p orbital will combine to form 3 new sp2 hybridized orbital, right. तो देखते हैं कार्बन में ये किस तरीके से होता है। तो कार्बन का अगर आप ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे तो ये कैसा है, one s two, two s two and two p two. तो अगर मैं वैलेंसी शेल में देखूँगा तो ये है आपके पास two s and two P, और आप जानते हैं टू पी सबशेल में देर आर थ्री ऑर्बिटल्स। तो ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ ऐसा हो जाएगा, राइट। तो अब आप देखिए ग्राउंड स्टेट में तो क्या है, दो ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, आ, कार्बन में, पी सबशेल में। तो एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है, in excited state one of the electron from two S will jump into two p orbital, right, two p orbitals. और अभी आपके पास देखिए क्या है, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए टू पी में, एक हो गया टू एस में। तो अभी हमारे पास क्या है, फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन कैसा हमने बताया है sp2, तो क्या होगा one s and two p orbital. ये मान लीजिए पी एक्स है, ये पी वाई है, ये पी जेड है, किसी को भी आप एक्स वाई जेड मान सकते हैं, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो मान लीजिए one s and two p orbital will combine to, to undergo s p two hybridization. तो यहाँ क्या हो रहा है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है, राइट। और आप ये ध्यान रखिए कि यहाँ क्या है, ये जो पी जेड ऑर्बिटल है it is not participating in the hybridization. तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे अनहाइब्रिडाइज्ड, अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल, मतलब इसने पार्टिसिपेट नहीं किया है हाइब्रिडाइजेशन में। तो आप देखिए किसने पार्टिसिपेट किया है, one s and two p orbitals ने पार्टिसिपेट किया है। तो कितने हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल बनेंगे, तीन, और उनका नाम होगा sp2 hybridise orbital. तो एक कार्बन के सराउंडिंग में क्या है, तीन sp2 hybridise orbital हैं। और आपको ये अच्छे से पता है कि अगर तीन sp2 hybridise orbital हैं तो ये कैसे रहते हैं, एक ट्राइगोनल प्लेनर अरेंजमेंट में रहते हैं, राइट। और इनके बीच में एंगल कितना होता है, 120। तो ये जो मैंने लिखा है ये तीनों क्या हैं, sp2 hybridise orbital हैं, तीनों के तीनों जो मैं अभी लिख चुका हूं, राइट। और अब देखिए कार्बन के ऊपर क्या होगा, एक अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल भी है, राइट, और इसका जो डायरेक्शन है वो इनके डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होगा। वैसे भी पी जेड एक्स और वाई प्लेन के परपेंडिकुलर होता है, तो मैंने इसको लिख दिया ऐसा, राइट, ये इसके परपेंडिकुलर है। और इसमें भी आप देखिए, इसमें भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा। तो चाहो तो मैं इसको लिख दूं, it is again यही है, ये भी अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल। ये तो एक कार्बन की बात है। और हम कह रहे हैं कि ये जो sp2 hybridization है ये किस में हो रहा है, C2H4 में। और C2H4 आपको पता होगा, this is what ethene, right, this is what ethene, ये इथीन है। तो आप देखिए इस इथीन में दो कार्बन हैं और दोनों ही कार्बन में sp2 hybridization होगा, मतलब एक और कार्बन होगा जिसमें sp2 hybridization होगा। तो मान लीजिए मैं उस कार्बन को ऐसे लिख देता हूं, तो इस कार्बन में भी एग्जैक्टली तीन sp2 hybridise orbital बनेंगे और ये जो तीन sp2 hybridise orbital बनेंगे ये इसके साथ क्या करेगा, ये क्या करेगा, इस वाले कार्बन के साथ ओवरलैप करेगा, राइट। तो इसके मैं पहले क्या बना लेता हूँ, तीन sp2 hybridise orbital बना लेता हूँ और तीनों में क्या होंगे दोस्तों, एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। तो दो कार्बन हुई, राइट। अब यहाँ एक अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल इस कार्बन में भी होगा जो कि परपेंडिकुलर टू the plane है और इसमें भी एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा। अब आप देखिए ये जो बॉन्ड बना है ये दोनों कैसे ऑर्बिटल हैं, ये है sp2 hybridise orbital, ये है sp2 hybridise orbital. यहाँ भी आप देखिए this is sp2 hybridise orbital, this is sp2 hybridise orbital and this is unhybridise p orbital. मैं इनमें लिख ही देता हूँ, right. So this is sp2 hybridise orbital, this is sp2 hybridise orbital और ये क्या है, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल। तो आप देखिए जो sp2 hybridise orbital हैं ये दोनों, इनके बीच में कैसा बॉन्ड बन रहा है, सिग्मा, क्योंकि हेड ऑन ओवरलैपिंग हो रही है, राइट। तो एक सिंगल बॉन्ड बन गया। फिर यहाँ आप देखेंगे, यहाँ क्योंकि H4 है, 1 2 3 4, तो ये किसके साथ कंबाइन करेगा, विथ आ, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, ओ सॉरी, इसको मैं लिख देता हूँ, यहाँ एक, आ, S P two hybridise orbital था, इसमें एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था, S P two hybridise orbital, और ये किसके साथ कंबाइन करेगा, दूसरे हाइड्रोजन के वन एस ऑर्बिटल के साथ जिसमें एक इलेक्ट्रॉन है। ऐसे ये भी करेगा हाइड्रोजन के वन एस ऑर्बिटल के साथ, ये भी हो गया। तो यहाँ भी आप देखिए सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, right. In the same way आप देखिए यहाँ भी क्या बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है वन एस ऑफ हाइड्रोजन, यहाँ भी क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, it is one s of hydrogen. तो अभी अगर आप काउंट करेंगे तो कितने सिग्मा बॉन्ड बने हैं, one two three four and five, पाँच सिग्मा बॉन्ड बने हैं दोस्तों, राइट। कितने सिग्मा बॉन्ड बने हैं, पाँच सिग्मा बॉन्ड बने हैं। तो कार्बन की तो वैलेंसी चार होती है, और अगर आप बड़े ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो आप ये देखोगे कि यहाँ कार्बन ने अभी तीन ही बॉन्ड बनाए हैं। वो तीन बॉन्ड कौन से हैं, एक, दो और तीन। इस कार्बन ने भी तीन ही बॉन्ड बनाए हैं, कौन कौन से, एक, दो और तीन, जो कि सिग्मा बॉन्ड है। ये दोनों में ही काउंट होगा बीच वाला, बट कार्बन की वैलेंसी सेटिस्फाई हुई नहीं। अब देखिए वैलेंसी सेटिस्फाई करने के लिए यहाँ क्या है, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल है, जो कि अबव the plane और बिलो the plane, दो लोब होते हैं पी ऑर्बिटल में, क्योंकि ये अनहाइब्रिडाइज्ड है, राइट। तो इसके दो लोब आपको दिखाई दे रहे हैं, अबव the plane और बिलो the plane. अब ये हेड ऑन ओवरलैपिंग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हेड ऑन ओवरलैपिंग के लिए इनके पास वैसा ओरिएंटेशन है ही नहीं। तो ये क्या करेंगे दोस्तों, ये करेंगे साइड वाइज ओवरलैपिंग, और साइड वाइज ओवरलैपिंग से आपको पता है क्या बॉन्ड बनता है, पाई बॉन्ड। और पाई बॉन्ड के दो पोर्शन हैं, one is above the plane, one is below the plane. तो ये जो दिखाई दे रहा है आपको स्क्रीन पर, ये क्या है, this is the structure of ethene, right. ये किसका स्ट्रक्चर है दोस्तों, ये इथीन का स्ट्रक्चर है। और आप देखिए कार्बन में कितना हाइब्रिडाइजेशन है, यहाँ एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है। कई बार हम बिना इतना कैलकुलेशन के ही बता सकते हैं कि कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा, मैं आपके आगे बता रहा हूँ, राइट। तो ये जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है अभी, this is what the, uh, structure of ethene, right. तो आप देखिए यहाँ ये सिग्मा बॉन्ड है, दो सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड, चार सिग्मा बॉन्ड, पाँच सिग्मा बॉन्ड और एक है पाई बॉन्ड। तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊँ सिंपल, तो C double bond C carbon H H, यहाँ भी एच, यहाँ भी एच। तो आप देखिए ये सिंगल बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड था, ये भी सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड। यहाँ इन दो बॉन्ड में से एक सिग्मा बॉन्ड, एक पाई बॉन्ड। तो आप ध्यान रखिए जब भी डबल बॉन्ड बनेगा, so out of that double bond one will be sigma bond and one will be pi bond. तो कई बार आपको number of sigma and pi bond count करने के लिए आ जाता है एग्जाम में, राइट। तो I hope आप लोग कर पाएँगे।
और एक बात और देख लीजिए, जो सिग्मा बॉन्ड बना है वो कैसे बना है, एस और sp2 hybridise orbital के कॉम्बिनेशन से। यहाँ वाले एक दो तीन चार, ये जो सिग्मा बॉन्ड बना है ये कैसे बना है, sp2 और sp2 hybridise orbital के ओवरलैपिंग से। और ये जो पाई बॉन्ड बना है ये कैसे बना है, पाई, अ, पी ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग से, साइड वाइज ओवरलैपिंग से, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग से बना है pi bond, right. So this is what sp2 hybridization of carbon, right. इसी को अगर हम डायग्राम से देखेंगे तो आप इसको ऐसा भी देख सकते हैं, राइट। तो मैंने आपको बताया था कार्बन में क्या है, तीन sp2 hybridise orbital बनेंगे जिसको येलो कलर से दिखाए हैं दोनों कार्बन में sp2 hybridise orbital. फिर ये दोनों sp2 hybridise orbital यहाँ ओवरलैपिंग करके बना रहे हैं सिग्मा बॉन्ड। यहाँ देखिए sp2 और s में क्या हो रहा है, ओवरलैपिंग हो रहा है तो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है हाइड्रोजन के, और यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड, राइट। इसके बाद क्या है कि इसमें एक अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल भी है जिसको यहाँ पर्पल कलर से दिखाया गया है, राइट। तो ये जब अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल आपस में जब ओवरलैप करेंगे तो ये क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड। तो अलग-अलग से यहाँ पर दिखाया गया है, this is the formation of sigma bond and this is the formation of pi bond. जब आप इसको कंबाइंड फॉर्म में देखेंगे तो ये ऐसा दिखेगा आपको, यहाँ येलो ग्रीन के ओवरलैप से आपको क्या दिखाई दे रहा है, sigma bond. Even yellow yellow के ओवरलैप से आपको सिग्मा बॉन्ड दिखाई दे रहा है, और जो पर्पल कलर में ओवरलैप हुआ है अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल का, उससे आपको पाई बॉन्ड दिखाई दे रहा है। तो एग्जाम में आपको केवल स्केच करने की जरूरत है, इतना कलरफुल दिखाने की जरूरत नहीं है, ये केवल आपको समझाने के लिए बताया जा रहा है, राइट। तो I hope आपको समझ में आया होगा, आ, स्ट्रक्चर ऑफ इथीन और इथाइलिन। इसके बाद हम देखते हैं एसपी हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन। तो इसका एग्जाम्पल है हमारे पास इथाइन में। तो इथाइन आपको पता है C triple bond C H, right, ये है इथाइन। अब देखिए इसमें कैसे होता है, तो अगेन हमें देखना है कार्बन का ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टू एस और इसके बाद टू पी। तो आपको पता है टू पी में कितने हैं, तीन इलेक्ट्रॉन हैं, सो सॉरी दो इलेक्ट्रॉन हैं। अब जब एक्साइटेड स्टेट में जाएगा कार्बन तो क्या होगा, कार्बन इन एक्साइटेड स्टेट क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाएगा from, from two S to two P, तो हमारे पास रह जाएगा ऐसा कॉम, ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा, राइट, ऐसा अरेंजमेंट बन जाएगा। अब क्योंकि हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है एस पी, मतलब one S and one P orbital will undergo S P hybridization, और एस पी हाइब्रिडाइजेशन के बाद क्या बनेगा दोस्तों, दो एस पी हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल बनेंगे। और याद रखिए यहाँ पर दो क्या हैं, अनहाइब्रिडाइज्ड, अनहाइब्रिडाइज्ड पी ऑर्बिटल्स हैं। दो अनहाइब्रिडाइज क्या हैं? पी ऑर्बिटल्स हैं। तो अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल्स में क्या होता है? अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल्स में क्या होगा दोस्तों, ये इन्होंने हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं किया। तो देखते हैं बॉन्डिंग में ये कैसे पार्टिसिपेट करते हैं। तो हमने अभी तक देखा है that what there are two sp hybridized orbital around each carbon, और ये दोनों में होगा। मान लीजिए this is carbon number one and this is carbon number two. So यहाँ कार्बन, तो दो sp hybridise orbital कैसे रहते हैं? लीनियर कॉम्बिनेशन में, आपको पता है लीनियर कॉम्बिनेशन में एक दूसरे से 180 डिग्री के बॉन्ड एंगल में। ये कार्बन नंबर वन और ऐसे ही कार्बन नंबर टू में भी होगा। तो दोनों के sp hybridise orbital क्या करेंगे दोस्तों? कंबाइन करेंगे, राइट। तो मैं इसमें लिख दूँ sp, sp hybridise orbital, ये भी sp, ये भी sp, right. इसके बाद ये sp क्या करेगा, इन्होंने आपस में कंबाइन करके एक सिग्मा बॉन्ड बना लिया। यहाँ ये हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करेगा वन एस, यहाँ भी ये हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करेगा हाइड्रोजन का वन एस, और इन दोनों में एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ बॉन्ड बन गया, यहाँ बॉन्ड बन जाएगा, राइट। इसके बाद यहाँ भी बॉन्ड बन जाएगा, तो ये तो ठीक हो गया। इसके बाद आप देखिए कार्बन में अभी भी अगर आप देखेंगे तो कार्बन ने कितने बॉन्ड बनाए हैं, एक बॉन्ड तो ये बन रहा है हाइड्रोजन के साथ और एक दूसरे कार्बन के साथ, दो ही बॉन्ड बन रहे हैं, बट कार्बन का वैलेंसी है फोर। तो चार बॉन्ड बनाने के लिए अभी आप देखिए दो अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल दोनों के पास हैं। मान लीजिए ये इसमें अगर जेड ने पार्टिसिपेट किया है, आप कुछ भी मान सकते हैं जेड, तो पी एक्स और पी वाई तो रह गए, तो मान लीजिए ये पी एक्स है, राइट। तो इसका पी एक्स क्या करेगा, इसके पी एक्स से कंबाइन करेगा, दूसरे कार्बन में भी पी एक्स है, इसके पी एक्स से कंबाइन करेगा, राइट। और इनके ये हो गया, और अभी एक पी वाई भी है। अब आप देखिए पी वाई का जो डायरेक्शन है वो इसके परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि थ्री डायमेंशनल फिगर है, तो हम ऐसे ही दिखा पाएँगे प्लेन में, राइट, क्योंकि स्क्रीन तो हमारा टू डायमेंशनल है, तो हम ऐसा दिखा पाएँगे, राइट। तो ये जो मैंने इधर आपको दिखाया है ये है पी वाई, दोनों के पी वाई हैं ये, राइट। अब जो कॉम्बिने जो ओवरलैपिंग होगा वो किस में होगा, पी एक्स पी एक्स, ये देखिए, और ये पी एक्स का दूसरा लोब, ये एक पाई बॉन्ड बना। दूसरा, दूसरा जो कॉम्बिनेशन है, चाहो तो मैं इसको दूसरा कलर से दिखा देता हूँ, ये है आपके पास पी वाई और यहाँ से भी पी वाई। तो ये आपके पास क्या है, दो नए पाई बॉन्ड बने हैं। तो पाई बॉन्ड कैसे बना है दोस्तों, ये देखिए मैंने पहले दिखाया था, जो रेड कलर से दिख रहा है आपको पी एक्स और पी एक्स का कॉम्बिनेशन साइड वाइज ओवरलैपिंग, तो ये क्या है, this is the pi bond. और एक हमने दिखाया है ग्रीन कलर से, ये कैसा है, pi bond formed by the side wise overlapping of P Y orbital.
राइट। तो अगर मैं इथाइन का स्ट्रक्चर देखूं फिर से एक बार, तो कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, एक एच इधर है, एक एच इधर है, राइट। इस ट्रिपल बॉन्ड में से क्या है, दो बॉन्ड पाई बॉन्ड है। मान लीजिए अगर ये बीच वाला जो बॉन्ड है ये है सिग्मा बॉन्ड जो पहले बन गया था, फिर जो दो बॉन्ड रह गए हैं ऊपर और नीचे वाले, ये दोनों कैसे बॉन्ड हैं, पाई बॉन्ड। तो जब भी आप ट्रिपल बॉन्ड देखें तो उनमें एक बॉन्ड होगा सिग्मा और दो बॉन्ड होगा पाई। जब भी आप डबल बॉन्ड देखें तो उनमें से एक बॉन्ड होगा सिग्मा, एक बॉन्ड होगा पाई, राइट। सो यहाँ एक सिग्मा, यहाँ एक सिग्मा बॉन्ड। तो अगर आप इसमें सिग्मा बॉन्ड काउंट करेंगे, so in ethyne there are three sigma bond and pi bond कितने हैं दोस्तों, two. So this is what the hybridization, sp hybridization in ethyne. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। इसी को अगर हम डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं तो ये कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। देखिए ये कार्बन में sp hybridization हुआ तो दो sp hybridise orbital बने, राइट। फिर इसने यहाँ एक सिग्मा बॉन्ड बनाया हाइड्रोजन के साथ, एक यहाँ सिग्मा बॉन्ड बनाया हाइड्रोजन के साथ, ये हो गया। इसके बाद पाई बॉन्ड कैसे बन रहे हैं आप देखिए, कुछ को दिखाया गया है रेड कलर से, कुछ को दिखाया गया है, आ, पर्पल कलर से। तो रेड कलर वाले एक साथ कंबाइन करके क्या बना रहे हैं, एक पाई बॉन्ड बना रहे हैं, और जो दूसरे कलर में दिखाए गए हैं वो एक साथ कंबाइन करके क्या बना रहे हैं, दूसरा पाई बॉन्ड बना रहे हैं। तो आप यहाँ भी देखिए, one pi bond red colour से, सेकेंड पाई बॉन्ड ये पर्पल कलर से, फिर सिग्मा बॉन्ड जो थे वो तो कैसे हैं आपके पास, आ, येलो कलर में आपको पहले से दिखाई दे रहे हैं। So this is what ethyne. तो हमें क्या समझ में आया है that carbon may undergo sp hybridization, sp2 hybridization, sp3 hybridization. तो एक बार हम इस बात को कंक्लूड कर रहे हैं कि हमने कहाँ कहाँ कार्बन में कौन सा कौन सा हाइब्रिडाइजेशन देखा है। तो देखिए दोस्तों, कार्बन में हमने देखा मीथेन, इथीन और इथाइन, तीन मॉलिक्यूल का एग्जाम्पल हम लेते हैं। C H four, this is what methane, ठीक है। फिर है C double bond C H H H H, ethene, और फिर है C triple bond C H N H, this is ethyne. तो ये है sp3 hybridization, ये है sp2 hybridization और ये है sp hybridization. तो sp3 hybridization को हम ऐसे भी समझ सकते हैं, जब भी कार्बन चार अलग एटम या ग्रुप से बाइंड होगा, one two three and four, तो हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3, three plus one four, right. जब भी कार्बन तीन अलग एटम या ग्रुप से बाइंड होगा, वन टू और इस पूरे को एक हम कंसीडर कर लेते हैं थ्री, राइट, तो होगा S P two, two plus one three. और जब भी कार्बन दो अलग एटम या ग्रुप से बाइंड होगा तो होगा हाइब्रिडाइजेशन एस पी वन, और इसको पूरा एक कंसीडर कर लेते हैं टू, तो ये हो जाएगा एस पी, राइट। सो इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन। इसके बाद देखिए और भी हाइब्रिडाइजेशन होते हैं। एक है S P three D hybridization. तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन का नाम से आपको पता चल रहा है कि एस पी थ्री डी हाइब्रिडाइजेशन में क्या होगा दोस्तों। एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में एक एस ऑर्बिटल होगा, तीन पी ऑर्बिटल होंगे और एक डी ऑर्बिटल होगा, राइट। तो कुल मिला के कितने हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल बनेंगे, पांच, राइट। और जब भी पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे तो वो कैसे रहेंगे अरेंज एक दूसरे के रेस्पेक्ट में, आपको पता है उनकी ज्योमेट्री कैसी होगी। मान लीजिए ये सेंट्रल एटम है, ए में लिख लेता हूँ इसको, तो उनकी ज्योमेट्री कैसी होगी दोस्तों, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, राइट। तो अब आप देखिए एग्जाम्पल है P C L five, C L F three and xenon difluoride. तो एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ पी सी एल फाइव का। तो हमें हाइब्रिडाइजेशन में क्या देखना है, सेंट्रल एटम को देखना है। तो सेंट्रल एटम है यहाँ पर phosphorus. Ground state electronic configuration आपको याद होगा three S two three P three, three S two three P three. तो यहाँ दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन। अब आप देखिए ऑक्टेट रूल का वायलेशन हम कैसे समझते हैं, क्योंकि यहाँ तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं तो तीन ही बॉन्ड बनने चाहिए थे, बट क्योंकि यहाँ पी सी एल फाइव बन रहा है, अब आप देखिए थ्री पी के बाद क्या होगा, थ्री डी भी तो होगा, भले वो वैकेंट है, थ्री डी वैकेंट होगा, one two three four and five vacant है, राइट, अभी तक तो वैकेंट है। तो एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा, फॉस्फोरस की एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाएगा from three S to three D, right. तो ये क्या बन जाएगा, देखिए थ्री एस में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, एक थ्री पी में रह जाएगा और फिर एक किसमें आ जाएगा, थ्री डी में आ जाएगा। So one two three, one two three four and five. तो यहाँ एक unpaired electron, one two and three और एक यहाँ, राइट। सो अब आप देखिए कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, एस पी थ्री डी, पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं। तो ये सब मिलके एक एस का लिया, एक तीन पी से लिए और एक डी से लिया, तो ये क्या बना देंगे, ये क्या करेंगे, S P three D hybridization इनमें होगा, राइट। और जब एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगा तो उसके बाद फॉस्फोरस के सराउंडिंग में कैसा अरेंजमेंट बनेगा, ट्राइगोनल पिरामिडल, बाइपिरामिडल। तो ये है एक ट्राइगोनल राइट, फॉस्फोरस के सराउंडिंग में, और एक बनेगा यहाँ बाई पिरामिड, एक पिरामिड ऊपर एक पिरामिड नीचे, राइट। ये है इन सब, ये सारे ऑर्बिटल कैसे हैं, एस पी थ्री डी, चाहो तो आप सब में लिख दो S P three D, S P three D, S P three D and S P three D. इन सब में क्या है, एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, राइट, एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए ये तीनों, ये पाँचों ऑर्बिटल किसके साथ कम ओवरलैप करेंगे, क्लोरीन के साथ ओवरलैप करेंगे, क्योंकि क्लोरीन के वैलेंसी शेल में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। क्लोरीन का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे तो ये होता है three S two three P five, right. I hope आपको ये पता होगा। So three S two three P five, one two three four five. तो यहाँ देखिए एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है क्लोरीन में, तो वो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सारे ऑर्बिटल्स के साथ, आ, सब, आ, सारे ऑर्बिटल के साथ एक एक क्लोरीन कंबाइन करेगा और ओवरलैप होगा किसमें, three P orbital of chlorine and S P three hybridize orbital of phosphorus, right. तो हम इसको और क्लियरली बना लेते हैं। तो कैसी ज्योमेट्री होगी पी सी एल फाइव की, तो देखिए ज्योमेट्री को कौन डिसाइड कर रहा है, बेसिकली हाइब्रिडाइजेशन, क्योंकि लोन पेयर इन्वॉल्व नहीं है तो जितने इलेक्ट्रॉन पेयर के हिसाब से जो ज्योमेट्री होनी चाहिए वही होगी। तो पाँच इलेक्ट्रॉन पेयर में आपको पता है कैसे ज्योमेट्री होती है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। तो ये है फॉस्फोरस, इसके सराउंडिंग में देखिए ये कैसा अरेंजमेंट है, ये है दोस्तों trigonal bipyramidal arrangement, right, trigonal bipyramidal arrangement. ये है S P three D, S P three D, S P three D, S P three D and S P three D. अब ये किसके साथ कंबाइन करेगा, विथ क्लोरीन, क्लोरीन का है थ्री पी, राइट, ये कंबाइन करेगा with three P of chlorine, ये कंबाइन करेगा with three P of chlorine, ये भी कंबाइन करेगा with three P of chlorine, और ये भी कंबाइन करेगा with three P of chlorine, right. और दोनों से एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जब आएगा तो यहाँ आपको एक पेयर मिलेगा। तो ये कैसे बॉन्ड है दोस्तों, सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड हैं, right. So this is the structure of P C L five and the geometry hybridization is S P three D, geometry is trigonal bipyramidal. बाकी आप लोग ट्राई कीजिए और इनके स्ट्रक्चर हम पहले भी देख चुके हैं, राइट। इसके बाद हम देखते हैं S P three D two hybridization. तो S P three D two hybridization नाम से पता चल रहा है कि एक एस ऑर्बिटल होगा तीन पी ऑर्बिटल होंगे और दो डी ऑर्बिटल होंगे। तो कुल मिला के कितने ऑर्बिटल बनने चाहिए? ऑर्बिटल बनने चाहिए छः, राइट। अब एग्जाम्पल है हमारे पास एस एफ सिक्स का। तो सल्फर ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको पता होगा कितना होता है, three S three P, three S और थ्री पी में कितने होते हैं, four, right, one two three, one two three and four. ये है ग्राउंड स्टेट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो देखिए ऑक्टेट रूल का वायलेशन को हम कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं। देखिए यहाँ तो केवल दो ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, तो इसकी वैलेंसी दो ही होनी चाहिए, मतलब दो ही बॉन्ड ये बना पाएगा। बट एक्साइटेड स्टेट में क्या करता है सल्फर, एक्साइटेड स्टेट में सल्फर क्या करेगा, क्योंकि यहाँ क्या है थ्री डी बी तो होगा, right, so one two three four and five, भले ये अभी वैकेंट है, एक्साइटेड स्टेट में एक इलेक्ट्रॉन एस से, एक इलेक्ट्रॉन पी से, और ये कहाँ चले जाएंगे, in the D orbital, right. So one two three four and five, तो यहाँ एक इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, इनमें भी एक एक इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे और यहाँ आ जाएंगे दो इलेक्ट्रॉन। तो देखिए अब एक एस कंबाइन करेगा तीन पी और दो डी, तो S P three D two hybridization होगा सल्फर के सराउंडिंग में। ये सल्फर में क्या होगा, S P three D two hybridization होगा, राइट। और जब सल्फर में S P three D two hybridization होगा तो सल्फर के सराउंडिंग में क्या होगा, आपके पास छः S P three D two hybridise orbital बनेंगे। और आपको पता है ये कैसे अरेंजमेंट में होते हैं, ये होते हैं ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट में। ये सारे के सारे कैसे हैं, S P three D two, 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 right. तो अब इन्होंने किसके साथ कंबाइन करना है, एफ। तो अगर आप फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो फ्लोरीन होता है two S two two P five, right, two S two two P five. तो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ होगा, तो ये क्या करेगा, कंबाइन करेगा विद these orbital, right. तो ये जो कंबाइन कर रहा है ये है two P, two P of what, two P of fluorine, two P of fluorine. और यहाँ जो ओवरलैप रीजन है इनमें क्या होंगे, दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब पेयर्ड होगा। तो ये क्या समझा रहा है, ये समझा रहा है octahedral geometry of S F six, right, octahedral geometry of S F six. तो I hope आपको ये समझ में आया होगा।
इसके बाद एक और एग्जाम्पल हम देखते हैं। ये है आपके पास I F seven और जो हाइब्रिडाइजेशन का नाम हो रहा है S P three D three, मतलब एक एस तीन पी और तीन डी जब कंबाइन करेंगे तो क्या बनेंगे, seven S P three S P three D three hybridize orbital बनेंगे, seven S P three D three hybridize orbital बनेंगे। तो इसके लिए हमें क्या देखना है, आप देखिए जब भी हम हाइब्रिडाइजेशन देखें तो हमें क्या देखना है, हमें देखना है सेंट्रल एटम को। तो सेंट्रल एटम हमारे पास क्या है, आयोडीन। तो क्या आप बता सकते हैं what will be the electronic configuration of iodine. तो कई बार हमें नहीं भी ध्यान होता है तो हमें निकालना भी आना चाहिए। तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो फ्लोरीन का मुझे पता है कितना होता है, two S two two P five. तो एक एक बढ़ाते जाइए, three S two three P five, four S two four P five, five S two five P five. तो यहाँ हो जाएगा five S two five P five, right. So ground state electronic configuration of iodine क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा five S two five P five. तो देख लेते हैं हम, ये है फाइव एस, ये है फाइव पी, तो फाइव डी भी तो होगा ही, right. So five S, five P and five D, यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन होंगे। So one two three four, one two one two three four five, right. अब आप देखिए क्या होगा, सेवन इस हिसाब से देखेंगे तो आयोडीन तो एक ही बॉन्ड बना पाएगा, राइट। इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आयोडीन तो एक ही बॉन्ड बना पाएगा, but iodine in the excited state, तो क्या होगा दोस्तों, फाइव एस से एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, फाइव पी से दो इलेक्ट्रॉन चला जाएगा, और ये सब कहाँ जाएँगे, फाइव डी में। सो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ क्या बचेगा, एक, यहाँ बचेंगे एक एक, और यहाँ कितने आएँगे, तीन, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से। सो वन टू थ्री, तो आप देखिए कितने हो गए, एक एस, तीन पी और तीन D. So it is S P three D three hybridization, right. और आपको पता है जब S P three D three hybridization होता है तो आयोडीन के सराउंडिंग में कैसा अरेंजमेंट होगा, पेंटागोनल बाइपिरामिडल, राइट। तो पहले हम क्या बनाएँगे, एक पेंटागन बनाएँगे और इसके सराउंडिंग में एक बनाएँगे बाइपिरामिडल। तो टोटल सात ऑर्बिटल आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो ये सारे कैसे हैं, S P three D three, सारे के सारे S P three D three सब के सब हैं, राइट। ये कंबाइन करेंगे with two F of fluorine. तो आपको पता है फ्लोरीन के टू एफ में क्या होता है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है, two P of fluorine, sorry two P of fluorine. तो ये टू पी ऑफ फ्लोरीन के साथ जब कंबाइन करेंगे तो यहाँ क्या बनेगा, एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा, राइट, क्या बनेगा? एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा हर ओवरलैप में। तो टोटल कितने सिग्मा बॉन्ड हो रहे होंगे? Seven. So this is what the hybridization in I F seven और वो है S P three D three, right. और ज्योमेट्री कैसी है आपको पता है, पेंटागोनल बाइपिरामिडल, राइट। तो ये हम लोग देख चुके हैं ऑल अबाउट the hybridization. अब देखिए बहुत कॉम्प्लेक्स आपको लग रहा होगा, इतने सारे टाइप के हाइब्रिडाइजेशन हमने पढ़ लिए हैं। तो एक सिंपल सा तरीका है, अगर आपको कई वन मार्क्स के क्वेश्चन में आता है कि आपको मॉलिक्यूल में क्या करना है, हाइब्रिडाइजेशन पहचानना है, राइट। तो बिना इतना कैलकुलेशन किए भी आप क्या कर सकते हैं, हाइब्रिडाइजेशन को पहचान सकते हैं। तो एक शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ कैसे हम हाइब्रिडाइजेशन पहचानें। उसके लिए आपको क्या निकालना है, number of, number of bonding pair plus number of non bonding pair. I hope आपको पता होगा what is bonding pair and what is non bonding pair. Non bonding pair का मतलब लोन पेयर, राइट। ये नंबर अगर आप निकाल लेंगे तो आपको हाइब्रिडाइजेशन पता चल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर ये नंबर आता है two three four five six seven तक ये नंबर आएगा, राइट। टू आने से क्या होगा एस पी, क्योंकि one plus one two, three आने से होगा एस पी टू, फोर आने से होगा एस पी थ्री, फाइव आने से होगा S P three D, six आने से होगा S P three D two और सेवन आने से होगा S P three D three. तो ये एक बहुत सुंदर सा ट्रिक है जिससे हम निकाल सकते हैं क्या होगा, क्या होगा हाइब्रिडाइजेशन। तो इसको हम अप्लाई करके भी देख लेते हैं, राइट। तो आप देखिए बी ई एच टू में क्या हाइब्रिडाइजेशन होगा। इसको अगर आपने वन मार्क्स के क्वेश्चन में केवल आंसर बताना है, वो समझाना नहीं है स्ट्रक्चर वगैरह, तो हम कैसे निकालेंगे। तो आप देखिए बी ई के सराउंडिंग में इसका मैं अगर बनाऊं structure B E H two ऐसा होता है, तो यहाँ कोई भी बॉन्ड लोन पेयर नहीं है, तो एक बॉन्ड पेयर यहाँ है, एक बॉन्ड पेयर यहाँ है, तो बॉन्ड पेयर हो गए यहाँ, बॉन्ड पेयर हो गए यहाँ टू, और लोन पेयर आप मान लीजिए, कह लीजिए लोन पेयर हो गए zero. So bond pair plus lone pair होंगे टू, मतलब एस पी हाइब्रिडाइजेशन हो गया। ऐसी मैं कहता हूं आपको, आप देखिए बी सी एल थ्री में, बी सी एल थ्री में, तो बी सी एल थ्री में आप देखेंगे B C L three, right. तो बी सी एल थ्री में भी तीन क्या है आपके पास, बॉन्ड पेयर हैं, तो तीन बॉन्ड पेयर का मतलब एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन। फिर आप देखिए C H four, right, N H three और एच टू ओ, राइट। तो इसमें अगर आप हाइब्रिडाइजेशन निकालेंगे तो कैसे हम देखते हैं कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है इन तीनों में। तो मैंने आपको तीन एग्जाम्पल दिए।
क्या है आपके पास? एक है आपके पास सी एच फोर, एक है आपके पास वाटर, एक है आपके पास अमोनिया। तो सी एच फोर आपको पता है one two three four, carbon में कोई भी लोन पेयर नहीं है तो बॉन्ड पेयर हो गए फोर, लोन पेयर हो गया जीरो, राइट। इसके बाद एन एच थ्री में आपको पता होगा कि नाइट्रोजन के ऊपर एक लोन पेयर होता है, तो बॉन्ड पेयर हो गया यहाँ तीन, वन टू थ्री, और लोन पेयर हो गया वन, ठीक है। इसके बाद वाटर का स्ट्रक्चर आपने देखा है, ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर होते हैं, so bond pair is two, lone pair is two. तो सब में अगर आप सम करेंगे तो ये आएगा फोर। तो मतलब इन सब के सम में हाइब्रिडाइजेशन कैसा है, एस पी थ्री, राइट। तो इनकी ज्योमेट्री कैसी होनी चाहिए, सबकी कैसी होनी चाहिए, टेट्राहेड्रल होनी चाहिए। बट केवल मीथेन की ही टेट्रा, टेट्राहेड्रल होती है क्योंकि वहाँ लोन पेयर नहीं है। अमोनिया की होती है पिरामिडल क्योंकि वहाँ एक लोन पेयर है। और वाटर की कैसी होती है, बेंट ज्योमेट्री होती है क्योंकि वहाँ दो लोन पेयर हैं। तो ये हम बातें पहले V S E P R theory में भी पढ़ चुके हैं कि अगर लोन पेयर होगा तो एक्सपेक्टेड ज्योमेट्री क्या हो जाएगी, डिस्टॉर्ट हो जाएगी। तो कहता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होने से टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होनी चाहिए, और ये होती है अगर लोन पेयर नहीं होता है। लोन पेयर होने से और पॉसिबिलिटीज हो जाती हैं, राइट। तो इस तरीके से इवन शॉर्टकट से भी हम निकाल सकते हैं what is the hybridization, right. तो I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कॉन्सेप्ट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन। इसके बाद एक दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक हम देखते हैं, ये है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी क्या है, it is developed by F Hund and R S Millikan. तो पहले इसके कुछ बेसिक्स आइडिया हम देख लेते हैं, बेसिक आइडियाज हम देख लेते हैं। तो basic idea of molecular orbital theory, right. तो नाम से पता चल रहा है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अभी तक हम क्या पढ़ते आए हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल, मतलब जो एस पी डी एफ की हम बात कर रहे हैं, इनके ये तो सबशेल हैं, इनके अंदर जो ऑर्बिटल हैं वो एटम की ऑर्बिटल हैं। अभी हम बात कर रहे हैं मॉलिक्यूल के ऑर्बिटल की। तो क्या है, तो बेसिक आइडिया क्या है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी का, that atomic orbitals of the individual atoms combine to form molecular orbital. मतलब जब भी मॉलिक्यूल बनेगा, मान लीजिए हाइड्रोजन एटम से बन रहा है क्या, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल, दो हाइड्रोजन एटम आपस में जुड़े और बना हाइड्रोजन मॉलिक्यूल। तो अब इसमें एटॉमिक ऑर्बिटल की जगह में क्या होंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होंगे। यही तो बेसिक आइडिया है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी का। और ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कैसे बने हैं, ये बने हैं by the combination of atomic orbitals of the individual atom. तो इंडिविजुअल एटम यहाँ कौन है, hydrogen and hydrogen. In the same way अगर आप ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बनाते हो by the combination of two oxygen atoms, तो यहाँ जो एटॉमिक ऑर्बिटल होंगे, यहाँ जो एटॉमिक ऑर्बिटल होंगे ये कंबाइन करेंगे और ये क्या बनाएँगे, molecular orbital in the oxygen molecule, right. तो ये बेसिक आइडिया है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी का। इसके बाद दूसरा बेसिक आइडिया ये है, the electrons in the molecules are present in the molecular orbitals which are associated with the several nuclei. तो ये एक मेजर डिफरेंस है यहाँ पर एटॉमिक ऑर्बिटल और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। क्या मेजर डिफरेंस है दोस्तों कि एटॉमिक ऑर्बिटल के जो इलेक्ट्रॉन हैं they are associated with a single nucleus. For example oxygen अगर है, ऑक्सीजन अगर है तो ऑक्सीजन में atomic orbital one S two, two S two, two P कितना होता है, two P, uh, four. Yes, so this is the electronic configuration of oxygen. तो वन एस का जो ऑर्बिटल है, टू एस का जो ऑर्बिटल है और टू पी के जो तीन ऑर्बिटल हैं, P x, P Y and P Z, इनमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट, इनमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं they are associated with the oxygen only. ये एटॉमिक ऑर्बिटल की बात है। बट जब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की बात होती है तो यहाँ जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन हैं वो कितने न्यूक्लियाई से एसोसिएटेड हैं, they are associated with two nuclei, दोनों ऑक्सीजन एटम के न्यूक्लियाई से एसोसिएटेड होंगे। ये तो हमने सिंपल मॉलिक्यूल बनाया, और भी कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल हो सकते हैं। जैसे अगर आप बात करोगे सी एच फोर मीथेन की, अगर आप बात करते हैं सी एच फोर की मीथेन की, तो यहाँ जो इलेक्ट्रॉन होंगे they are associated with five nuclei, they are associated with five nuclei. और वो फाइव न्यूक्लियाई कौन-कौन से हैं, one carbon and four hydrogen, right. तो ये एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस है किसमें, एटॉमिक ऑर्बिटल्स और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में। और वो डिफरेंस क्या है, that the electrons in the molecules are present in molecular orbitals and these are associated with several nuclei, जबकि एटॉमिक ऑर्बिटल का जो इलेक्ट्रॉन है that is associated with only one nuclei, right. इसके बाद molecular orbitals are filled in the same way as the atomic orbitals are filled in the atoms. मतलब हमने एटॉमिक ऑर्बिटल को फिल किया था जब हमने लिखा था electronic configuration, electronic configuration of atom. In the same way हम क्या करेंगे, मॉलिक्यूल में भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, राइट। तो ये कुछ बेसिक बातें थी किसकी, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की, जिसको हम एम ओ टी कहते हैं इन शॉर्ट, राइट। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और इसमें है, उनको एक बार समझ लेते हैं। वही है लगभग लगभग जो हमने अभी पढ़ी है। सो, पहला पॉइंट कहता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में, just like an atom molecules has orbitals of definite energy. जैसे एटम में एटॉमिक ऑर्बिटल होते हैं, in the same way molecules में क्या होते हैं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होते हैं। और जैसे एटम के एटॉमिक ऑर्बिटल की एनर्जी क्या होती है? डेफिनेट होती है। In the same way molecules के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की एनर्जी भी क्या होती है? डेफिनेट होती है, right. Like electrons of atoms are present in atomic orbitals, electrons of molecules are present in different molecular orbital. बहुत सिंपल, राइट। दूसरी बात, molecular orbitals are formed by the combination of atomic orbitals. ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कैसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं। Molecular orbitals are formed by the combination of atomic orbitals, right. और कौन से एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन करेंगे? Which are of proper symmetry and comparable energy, जिनकी सिमेट्री एक जैसी होगी और जिनकी एनर्जी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। हम आगे बनाएंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल तो आपको और क्लियर होगा, right. The atomic orbitals of these atoms merge into molecular orbital, मतलब एटॉमिक ऑर्बिटल मर्ज होके क्या देंगे? मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल देंगे। Simple. Next point is an electron in an atomic orbital is under the influence of only one nucleus, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं, right. However, an electron in a molecular orbital is under the nuclei of two, under the influence of two or more nuclei. जितने भी एटम उसमें प्रेजेंट होंगे, जैसे वाटर के जो इलेक्ट्रॉन हैं they are under the influence of three nuclei. C H four के जो इलेक्ट्रॉन हैं they are under the influence of five nuclei. O two के जो इलेक्ट्रॉन हैं they are under the influence of two nuclei. Oxygen का जो इलेक्ट्रॉन है they are under the influence of only one nucleus, right. इसके बाद है just as the electron probability distribution around a nucleus in an atom is given by atomic orbital. आपको पता है एटॉमिक ऑर्बिटल क्या देता है आपको? आपको देता है the probability of finding the electron around the nucleus. Atom की अगर आप बात करें तो जो एटॉमिक ऑर्बिटल है उससे क्या पता चलता है? The probability of finding the electron around the nucleus, right. In the same way अगर हमने क्या देखना है, probability of finding the electron around the various nuclei in a molecule निकालना है, तो हमें किसकी हेल्प चाहिए होगी? मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की। तो सिंपल सी बात है, जो काम एटॉमिक ऑर्बिटल का एटम में है वही काम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का मॉलिक्यूल में है। बहुत सिंपल सी बात है, right. The number of molecular orbitals form is equal to the number of combining atomic orbital. ये भी बहुत सिंपल है, जितने एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन करेंगे उतने ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, राइट। अब अगला पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, आप देखिए, the bonding molecular orbitals इसको हम कहते हैं B M O, has lower energy and hence greater stability, whereas the corresponding anti-bonding molecular orbital has more energy and lesser stability. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जब भी एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपस में कंबाइन करते हैं तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं, राइट। अब ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी अलग-अलग टाइप के हैं, उनमें से दो टाइप अभी हम पढ़ रहे हैं। एक को कह रहे हैं बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक को कह रहे हैं एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और नाम से पता चल रहा है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का मतलब ऐसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो बॉन्डिंग में, जो बॉन्डिंग के लिए फेवरेबल हैं या जो बॉन्डिंग में रोल प्ले करते हैं या जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करते हैं। और एक होते हैं एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं या जो बॉन्डिंग को फेवर नहीं करते हैं। तो सिंपल सी बात है, क्या कह रहे हैं हम, एटॉमिक ऑर्बिटल जब कंबाइन करेंगे तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनते हैं और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी अलग-अलग टाइप के हैं, उनमें से दो हम पढ़ रहे हैं, bonding molecular orbital and anti bonding molecular orbital. Non bonding molecular orbital भी होते हैं, वो फिलहाल आपके सिलेबस में नहीं है, राइट। सो बॉन्डिंग क्या कह रहा है ये वाला पॉइंट, सिक्स्थ पॉइंट, कि जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है क्योंकि वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहा है और बॉन्डिंग का मतलब है ग्रेटर स्टेबिलिटी और ग्रेटर स्टेबिलिटी का मतलब होगा लोअर एनर्जी। तो इसलिए मैंने क्या लिखा है, बी एम ओ को नीचे लिखा है, मतलब इसकी लोअर एनर्जी होगी, और जो ए बी एम ओ है उसको ऊपर लिखा है, इसका मतलब है इसकी हायर एनर्जी होगी, राइट। सिंपल। इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे जब हम एनर्जी लेवल डायग्राम देखेंगे। इसके बाद है molecular orbitals are filled in the same way as atomic orbitals are filled. Molecular orbital को हम वैसे ही भरते हैं जैसे हमने एटॉमिक ऑर्बिटल को भरा था। मतलब जब हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एटम्स लिखे थे, मतलब इनमें हम क्या-क्या फॉलो करते हैं, इसमें हम फॉलो करते हैं ऑफबाउ प्रिंसिपल, ये आपने पढ़ा है, ऑफबाउ प्रिंसिपल को हम फॉलो करते हैं। हम फॉलो करते हैं पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, हम फॉलो करते हैं Hund's rule of maximum multiplicity. तो ये तीन रूल हम फॉलो करते हैं while writing the electronic configuration of atoms. तो यही तीन रूल फॉलो होंगे while writing the electronic configuration of the molecules, right. Last point है molecular orbitals MOs are formed by the linear combination of atomic orbital. ये सिंपल सा पॉइंट है। अब इसको हम देखते हैं, जो भी बात इस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी में है वो क्या कहता है कि एटॉमिक ऑर्बिटल के कॉम्बिनेशन से क्या बनेंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे। अब हम ये देखने वाले हैं कैसे, तो कैसे वो लिखा है linear combination of atomic orbital. तो क्या मतलब है linear combination of atomic orbital का, वो हम देख लेते हैं। तो हम बनाने जा रहे हैं molecular orbitals, so formation of molecular orbitals. तो इसको हम एक बहुत सिंपल एग्जांपल से समझ, समझते हैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की। तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल क्या होगा, एच टू, S two का मतलब दो हाइड्रोजन है, one and two. So for our convenience हम ये मान लेते हैं कि जो पहला हाइड्रोजन है वो है एच ए, जो दूसरा हाइड्रोजन है वो है एच बी, राइट। पहले हाइड्रोजन का जो वेव फंक्शन है वो रिप्रेजेंट कर रहा है साई ए, रिप्रेजेंट हो रहा है साई ए से। दूसरे हाइड्रोजन का जो वेव फंक्शन है that is being represented by psi B. हो गया। अब देखिए जब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा, ये जो साई ए है और साई बी है ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल, राइट। तो जब बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा तो आप ये समझ लीजिए बॉन्डिंग में दोनों वेव फंक्शन ऐड हो जाते हैं और एंटी बॉन्डिंग में ये सब्सट्रैक्ट हो जाते हैं, simple, right. So psi bonding molecular orbital जो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए है वो क्या होगा, psi A plus psi B, that is what addition of wave function. और इसको हम सिग्मा से भी डिनोट करते हैं, साई बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को हम सिग्मा से भी डिनोट करते हैं, क्योंकि ये जो ऑर्बिटल है आपको पता है ये एस है, तो एस एस जब भी कंबाइन करेगा तो हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनेगा, याद है आपको, एस एस जब भी कंबाइन करेंगे तो सिग्मा बॉन्ड बनेगा। So psi A plus psi B, ये हो गया सिग्मा बॉन्ड, राइट। तो ये सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल या ये जो psi A plus psi B है ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डिनोट कर रहा है हाइड्रोजन के केस में। और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का मतलब है subtraction of the wave function, एक में से दूसरे को घटा दो तो ये हो जाएगा psi A minus psi B, और इसको हम डिनोट करते हैं साई स्टार से। तो बॉन्डिंग को हम डिनोट करते हैं सिग्मा से और जो एंटी बॉन्डिंग है उसको डिनोट करते हैं सिग्मा स्टार से, राइट। तो केवल क्या करना है, बॉन्डिंग के लिए ऐड करना है और एंटी बॉन्डिंग के लिए सब्सट्रैक्ट करना है। तो देखिए कैसे ऐड और सब्सट्रैक्ट हम कर रहे हैं। So these are two isolated hydrogen atom. Add होने का मतलब है ये दोनों इलेक्ट्रॉन क्लाउड मर्ज हो जाएंगे, तो मर्ज होने का मतलब है one S plus one S, तो ये हो गया बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और आप देखिए ये जो क्लाउड है ये बिगर हो गया पहले के कंपैरिजन में, और यहाँ ये क्या है आपके, ये जो दो न्यूक्लियस हैं इनके बीच में क्या है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है। ये आपको जो शेडेड पोर्शन दिखाई दे रहा है ये है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। तो दोनों न्यूक्लियस के बीच में अगर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं होगा तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे, क्योंकि न्यूक्लियस के ऊपर तो पॉजिटिव चार्ज है। बट यहाँ बीच में अगर आप नेगेटिव चार्ज भर देते हो तो ये क्या एक दूसरे को रिपेल करेंगे? नहीं, क्योंकि यहाँ पॉजिटिव और नेगेटिव में अट्रैक्शन, यहाँ पॉजिटिव और नेगेटिव में भी अट्रैक्शन। तो इसका मतलब है जब भी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा, electron density between the two nuclei is increased. ये तो एंटी बॉन्डिंग का केस लिखा है, मैं आपको बॉन्डिंग समझा रहा हूं। तो जब भी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा तो क्या होगा, न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएँगी, इसलिए वो बॉन्डिंग को फेवर करेगा, राइट। इसके बाद आप देखिए एंटी बॉन्डिंग में क्या हो रहा है, सब्सट्रैक्ट हो रहा है, one S minus one S, मतलब न्यूक्लियाई से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूर जा रही है। ये है न्यूक्लियाई और इनसे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस डायरेक्शन में आ गई, राइट। तो ये है न्यूक्लियाई और इससे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूर आ गई इस डायरेक्शन में। तो जब न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूर हो गई तो न्यूक्लियस तो एक दूसरे के आमने सामने आ गए और इनके बीच में क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है नहीं, सो they will repel, और जब रिपेल करेंगे मतलब वो बॉन्डिंग को फेवर नहीं करेंगे, right. So anti bonding molecular orbital के बीच में हुआ नोड। नोड आपको पता है क्या होता है, so it is denoted by sigma star one S. तो सिग्मा क्यों कह रहे होंगे, क्योंकि वन एस और वन एस के कॉम्बिनेशन से बनता है सिग्मा बॉन्ड, राइट। स्टार क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये एंटी बॉन्डिंग है, right. So sigma star one S का मतलब है वन एस के कॉम्बिनेशन से जो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना है उसकी बात हो रही है। सो, देखिए the electron density between two nuclei is practically zero, right. किसकी बात हो रही है, एंटी बॉन्डिंग में, and is concentrated in the regions away from each nucleus. तो यहाँ देखिए ये न्यूक्लियस और न्यूक्लियस यहाँ से दूर है electron density situated, right. So because there is subtraction of wave function, so this situation does not favour bond formation. तो मैं आपको शुरू से बता रहा हूं, जो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है they do not favour the bond formation. तो बॉन्ड फॉर्मेशन कौन फेवर करता है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, राइट। इसको हम इस तरीके से भी समझा सकते हैं वेव्स के केस में। अभी ये वाला डायग्राम आप देखिए, वेव्स के केस में समझा सकते हैं। मान लीजिए एक जो साई हम दिखा रहे थे, तो साई बेसिकली क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वेव को। So it is wave one, it is wave two, right. जब एडिशन होना है तो वेव वन और वेव टू आपको सेम फेज में दिखाई दे रहे हैं। सेम फेज का क्या मतलब है, आप क्लास टेंथ या नाइन्थ से वेव प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं, तो सेम फेज का मतलब होता है इसका क्रेस्ट और इसका क्रेस्ट एक साथ है, इसका ट्रफ और इसका ट्रफ एक साथ है, राइट। तो जब ये दोनों जुड़ेंगे तो एम्पलीट्यूड ऐड हो जाएगा। तो ये देखिए सम ऑफ वन एंड टू, तो एम्पलीट्यूड यहाँ बढ़ गया। अगर यहाँ एम्पलीट्यूड वन है, यहाँ एम्पलीट्यूड वन है, तो यहाँ एम्पलीट्यूड कितना होगा, टू। तो ये है एडिशन। तो एडिशन के लिए वेव्स को क्या होना पड़ता है, इन फेज होना पड़ता है। अब आप देखिए वेव टू में देखिए ये है इस फेज में और ये इसका ऑपोजिट फेज है कि नहीं। ऑपोजिट फेज का मतलब है जहां इसका क्रेस्ट है वहां इसका ट्रफ है, तो अगर इसका एम्पलीट्यूड वन है तो इसका तो अपोजिट डायरेक्शन में है ना, माइनस वन। तो जब दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो। तो यहाँ कोई वेव बन ही नहीं रहा है, तो ये डिस्ट्रॉय हो गई वेव। और डिस्ट्रॉय हो गई वेव का मतलब है, आप आगे पढ़ेंगे फिजिक्स में, इसको कहते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और इसको कहते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। कंस्ट्रक्टिव का मतलब जब वेव्स ऐड हो जाती हैं, राइट, तो एम्पलीट्यूड भी ऐड हो जाएगा। So this is constructive interference. और डिस्ट्रक्टिव का मतलब जब वेव्स एक दूसरे को सब्सट्रैक्ट करती हैं, राइट, तो उस केस में क्या होगा, एम्पलीट्यूड कम होगा। और अगर दोनों का एम्पलीट्यूड बराबर है सब्सट्रैक्ट होने वाले का, तो एम्पलीट्यूड यहाँ हो जाएगा ज़ीरो, राइट। तो एक और तरीके से हम लिखने का तरीका क्या है, ये एक वेव फंक्शन है, ये एक वेव फंक्शन है। तो हमने क्या कहा, एक बॉन्डिंग बना, एक एंटी बॉन्डिंग बना। तो जो बॉन्डिंग बना उसकी एनर्जी कम है, ये एनर्जी एक्सेस है, तो एनर्जी कम है मतलब हम इसको नीचे दिखाएंगे, और एंटी बॉन्डिंग की एनर्जी ज़्यादा है तो उसको हम ऊपर दिखाएंगे। सिंपल, इसको हम और आगे भी देखने वाले हैं, राइट। इसके बाद देखिए, जो bonding and anti bonding molecular orbital है उसमें इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी, तो आपको पता है साई तो वेव फंक्शन है एटॉमिक ऑर्बिटल के केस में भी, बट इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी हम निकालते हैं साई स्क्वायर से, राइट, हम साई स्क्वायर से निकालते हैं। तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में जब आप इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी निकालोगे तो आपको बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के साई का स्क्वायर करना पड़ेगा, और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का साई क्या है, psi A plus psi B. तो यहाँ क्या हो जाएगा, psi A plus psi B का होल स्क्वायर। तो आपको पता है A square plus B square plus two A B. तो आप देखिए यहाँ जो मॉलिक्यूल में जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना है उसमें बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, psi A square plus psi B square plus two psi A psi B. So therefore the probability of finding the electron in bonding molecular orbital is greater than either of the atomic orbital. मतलब अगर ए एटॉमिक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी थी psi A square, B atomic orbital में इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी थी साई बी स्क्वायर, तो जो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना है उनमें इन दोनों के सम से भी ज़्यादा है, और कितना अमाउंट ज़्यादा है, two psi A psi B. So therefore the probability of finding the electron in bonding molecular orbital is greater than either of atomic orbitals by an amount equal to 2 psi A psi B. इसलिए बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल क्या करता है, बॉन्डिंग को फेवर करता है। अगर आप एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी निकालोगे तो आपको एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का वेव फंक्शन देखना पड़ेगा, वो है psi A minus psi B, तो साई स्क्वायर करना पड़ेगा। तो साई स्क्वायर क्या है, Psi A minus psi B square, तो ये है psi A square psi B square minus two psi A psi B. Therefore the probability of finding the electron in anti bonding molecular orbital is less than, दोनों में से कम है, और कितनी अमाउंट से कम है, टू साई ए साई बी। वही बात है, बॉन्डिंग में जितना ज़्यादा है इलेक्ट्रॉन के फाइंड आउट होने की प्रोबेबिलिटी, उतनी ही अमाउंट इसमें इसमें क्या हो रही है, कम हो रही है। That's why it doesn't favour the bonding, right. इसके बाद अब हम देख रहे हैं relative energy of bonding and anti bonding. मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, रिलेटिव एनर्जी का मतलब है एटॉमिक ऑर्बिटल के कंपैरिजन में, मान लो दो एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन हुए तो दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, उसमें से एक बनेगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक बनेगा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो किसकी एनर्जी ज़्यादा, किसकी एनर्जी कम, ये तो हम पहले ही जान चुके हैं। So in case of bonding molecular orbital the attraction of both the nuclei for both the electrons is increased, क्योंकि क्या है, दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सिचुएटेड है, राइट, या यहाँ पर ज़्यादा है। So this results in the lowering of energy, क्योंकि रिपल्शन कम हो रहा है, अट्रैक्शन बढ़ रहा है, तो एनर्जी कम हो जाएगी। But in case of anti bonding molecular orbital the electrons try to go away from the nuclei, right. जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है that is situated away from the nuclei, this corresponds to repulsive state. में पहले आपको बता चुका हूं। Therefore the energy of this orbital is higher, right. तो इसको हम कहते हैं एनर्जी ऑर्बिटल डायग्राम। देखिए energy level diagram, atomic orbital one S one S, जब कंबाइन करेंगे तो बनेगा सिग्मा वन एस और सिग्मा स्टार वन एस। तो सिग्मा वन एस क्या है, कम एनर्जी का है, इसलिए इसको नीचे दिखाया गया है, और सिग्मा स्टार क्या है, ज़्यादा एनर्जी का है, इसलिए इसको ऊपर दिखाया गया है। So this was what mean by the relative energy of bonding and anti bonding molecular orbital. इसके बाद आप देखिए, हमने तो वन एस का कॉम्बिनेशन किया, अभी हम कराते हैं टू एस का कॉम्बिनेशन। तो टू एस का कॉम्बिनेशन में बिल्कुल ऐसा ही होगा, केवल क्या होगा, क्या बन जाएगा, सिग्मा टू एस और सिग्मा स्टार टू एस, केवल नाम चेंज हो गया, बाकी वही रहेगा। अब हम कॉम्बिनेशन करा रहे हैं पी ऑर्बिटल्स का। तो देखिए पी ऑर्बिटल आपको पता है पी एक्स, पी वाई और पी जेड हैं, तीन पी ऑर्बिटल्स हैं, राइट। और ये टू से शुरू होगा, वन में तो पी ऑर्बिटल होते नहीं हैं। तो देखिए हम, हमको पता है सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है, जब p orbital head on overlapping करते हैं, और पाई बॉन्ड कैसे बनते हैं, जब p orbital side wise overlap करते हैं। So when the two p z orbitals are brought closer along the internuclear axis, मान लो हम जेड एक्सिस को क्या मान रहे हैं, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस मान रहे हैं। तो जब दो पी ऑर्बिटल जेड एक्सिस के अलोंग आ रहे हैं, मतलब वो पी जेड हैं, so they overlap head on forming sigma bond, right. तो वो सिग्मा बॉन्ड बनाएँगे। So when the orbital overlap by addition of the wave function, तो बनेगा बॉन्डिंग ऑर्बिटल। तो उस बॉन्डिंग ऑर्बिटल को हम कह रहे हैं सिग्मा टू पी जेड। अभी तक हमने क्या देखा था, sigma one S, sigma two S, तो sigma two P Z orbital, right. अगर एडिशन ऑफ वेव फंक्शन हो रहा है और अगर सब्सट्रैक्शन हो रहा है तो sigma star two P Z. तो देखिए ये दो पी ऑर्बिटल आपस में कंबाइन कर रहे हैं, तो क्योंकि ऐड हो रहा है, ऐड होने का मतलब है सेम साइन या सेम कलर वाले लोग कंबाइन कर रहे हैं, तो एडिशन में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बढ़ जाता है, तो ये डिनोट कर रहा है सिग्मा टू पी एक्स। अगर एक्स को माना है, वैसे हमने जेड को माना था, तो हम लिख लेंगे सिग्मा टू पी जेड, इसको करेक्ट कर लीजिए, राइट। और अगर ये क्या कर रहे हैं, सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं, सब्सट्रैक्ट करने का मतलब है ऑपोजिट साइन या ऑपोजिट कलर, तो ये क्या होगा, sigma star two P Z, simple, right. तो इस तरीके से हम क्या देख रहे हैं, formation of sigma two P and sigma star two P. अगर थ्री में है तो sigma three P Z, sigma star three P Z, ऐसा हो जाएगा। अब क्योंकि क्या हो गया है, सिग्मा, अ, जेड ने कंबाइन किया है हेड ऑन, तो एक्स और वाई तो कंबाइन नहीं कर सकते हैं हेड ऑन, इनमें जो एक्स और वाई होंगे उनको साइड वाइज ओवरलैप ही करना पड़ेगा। तो साइड वाइज जब ओवरलैप करेंगे तो क्या बनेगा, पाई, मतलब पी एक्स और पी वाई के कॉम्बिनेशन से बनेंगे पाई ऑर्बिटल्स, राइट, क्योंकि ये साइड वाइज ओवरलैप कर रहे हैं। और अगर वो क्या करते हैं, एडिशन वाले हैं तो बनेंगे बॉन्डिंग और सब्सट्रैक्शन वाले हैं तो बनेंगे एंटी बॉन्डिंग। बहुत सिंपल है। So when the two p x orbitals approach each other, they overlap sidewise, forming sigma 2px bonding and, and sorry pi 2px bonding and pi star 2px antibonding. ये मैं आपको बता चुका हूं पहले ही। In the same way y में भी ऐसा ही होगा, ये होगा pi 2py bonding and pi two p pi, pi star two p y anti bonding. तो आप इनको देख भी सकते हैं डायग्रामेटिकली। देखिए ये पी एक्स या पी वाई कुछ भी हो सकता है, हम जनरली इसको पी कह लेते हैं। तो देखिए क्या है, ये है क्योंकि ये एडिशन हो रहा है सेम कलर सेम साइड, तो ये क्या बनेगा, क्योंकि पाई बन रहा है तो इसको हम कह लेंगे पाई पी। अगर एक्स है तो पी एक्स, वाई है तो पाई पी वाई, सेम ही होगा। और क्योंकि ऑपोजिट कलर या ऑपोजिट साइन कंबाइन कर रहे हैं, मतलब ये सब्सट्रैक्शन हो रहा है, तो क्या है यहाँ पर, ये बनाएँगे पाई स्टार पी। तो pi star two P Y भी हो सकता है अगर टू पी का है, pi star two P Z भी हो सकता है, या पाई स्टार आप पी वाई भी लिख सकते हैं, पाई स्टार पी जेड भी लिख सकते हैं, राइट। तो इस तरीके से हमने देखा सिग्मा, सिग्मा स्टार का फॉर्मेशन, पाई और पाई स्टार का फॉर्मेशन। सिंपल सी बात है, अगर एडिशन होगा वेव फंक्शन का तो बॉन्डिंग ऑर्बिटल, और अगर सब्सट्रैक्शन होगा वेव फंक्शन का तो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल।
बहुत सिंपल है। इसके बाद देखिए क्या कंडीशन है कॉम्बिनेशन ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल्स के लिए, वो हम देख लेते हैं। कंडीशंस क्या है? The combining atomic orbital must have same और नियरली सेम एनर्जी। बहुत सिंपल है, यही हमने हाइब्रिडाइजेशन में भी देखा था, बहुत ज़्यादा डिफरेंस एनर्जी में होना नहीं चाहिए। तीसरा, the extent of overlapping between the atomic orbital of two atom should be large. जितना ज़्यादा ओवरलैपिंग होगा उतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा, ये भी बहुत सिंपल है। तीसरा बात है, the combining atomic orbital must have the same symmetry about the molecular axis. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेम सिमेट्री होनी चाहिए। अब सेम सिमेट्री से क्या मतलब है वो हम देखते हैं। For example, two S orbital can combine with another two S orbital, ठीक है, एस और एस में कॉम्बिनेशन हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। Two P Z orbital can combine with P Z orbital, but क्या होगा, it can not combine with P X और पी वाई ऑर्बिटल। मतलब टू पी जेड और टू पी जेड का ही कॉम्बिनेशन होगा, चाहे वो बॉन्डिंग के, के, के लिए हो या एंटी बॉन्डिंग के लिए हो। मतलब अगर मैं टू पी एक्स और टू पी वाई का कॉम्बिनेशन कराऊंगा तो ऐसा होगा ही नहीं, क्योंकि इनकी क्या है, सिमेट्री अलग-अलग है। और सिमेट्री अलग होने का मतलब है ये तो एक्स एक्सिस में ओरिएंट है, ये तो वाई एक्सिस में ओरिएंट है, तो ओवरलैप मतलब मिक्सिंग का तो मतलब ही नहीं है, कॉम्बिनेशन का मतलब ही नहीं है। तो इसी को हम कह रहे हैं सिमेट्री, राइट। सो इसी के बेसिस पे हम देखते हैं पॉजिटिव ओवरलैप किसको कहते हैं, नेगेटिव किसको कहते हैं, जीरो किसको कहते हैं। तो पॉजिटिव ओवरलैप का सिंपल सा मतलब हो गया क्या होना है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, राइट। तो सेम साइन जब कॉम्बिनेशन कर रहा है तो पॉजिटिव। इवन एस में भी देखिए, आपको पता है पी में दोनों लोब में अलग-अलग साइन होते हैं, तो एस में अगर आप पॉजिटिव साइन कंसीडर करोगे तो ये पॉजिटिव वाले लोब के साथ ही मिलेगा। तो यहाँ सिग्मा बॉन्ड बनेगा, यहाँ सिग्मा बॉन्ड बनेगा। इवन पाई बॉन्ड बनने के लिए भी यही कंडीशन है, two P x two P x आपस में कंबाइन कर रहे हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, तो ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। यहाँ देखिए two P Y two P Y, तो पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, तो ये भी क्या बनेगा, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। भले ये पाई बनेगा बट ये बनेगा बॉन्डिंग पाई, राइट। और यहाँ आप देखिए ये क्योंकि ऑपोजिट साइन हो गया तो इसको हम कह लेते हैं anti bonding, negative overlap sigma star, ये भी हो जाएगा सिग्मा स्टार। यहाँ पॉजिटिव नेगेटिव तो ये हो जाएगा पाई स्टार और ये भी हो जाएगा पाई स्टार, राइट। तो एक हो रहा है पॉजिटिव ओवरलैप, एक हो रहा है नेगेटिव ओवरलैप। जीरो ओवरलैप का क्या मतलब है कि ऐसा ओवरलैप से ना तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा ना ही एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। ऐसा क्यों है? तो देखिए जीरो ओवरलैप का मतलब है यहाँ जो एस का प्लस वाला पोर्शन है वो प्लस में भी उतना ही मिक्स हो रहा है और माइनस में भी उतना ही मिक्स हो रहा है, तो रिजल्टेंट क्या होगा, जीरो ही होगा। बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग कुछ भी नहीं बना। अब यहाँ देखिए पी एक्स और पी वाई में कोई कॉम्बिनेशन हो सकता है क्या, क्योंकि इसकी जो ड-, ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, राइट। इनके बीच में कैसा एंगल है, 90 का एंगल है, तो स्क्रीन पर ऐसा ही दिखाई देगा। तो इसकी डायरेक्शन इस इधर है हॉरिजॉन्टल प्लेन में और दूसरा वाला वर्टिकल है, तो कॉम्बिनेशन हो ही नहीं पाएगा। तो इस तरीके के कॉम्बिनेशन को हम कहते हैं जीरो ओवरलैप, मतलब जो हो ही नहीं पा रहा है ड्यू टू सिमेट्री रीजंस। तो एक जैसी सिमेट्री होनी चाहिए तभी ओवरलैप हो पाएगा, और ओवरलैप भी दो हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। पॉजिटिव वाले में बनता है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और नेगेटिव वाले में बनता है anti bonding molecular orbital, right. So this is all about the part 6 of the, uh, chemical bonding. तो I hope आप लोगों को समझ में आ रही होगी बातें। इनकेस आपका कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए। And thank you very much for watching. Thank you.